मनुष्य को सामाजिक प्राणी कहा गया है। मनुष्य समाज में रहकर ही जीवन व्यतीत कर सकता है और समाज का मतलब है मनुष्यों का समूह, परिवार, समाज। मनुष्य ही एक ऐसा प्राणी है जो जब जन्म लेता है तो उसे संरक्षण की और व्यवस्था की ज़रूरत होती है ज़्यादा, अन्य प्राणियों की भी होती है कम, लेकिन मनुष्य को सबसे ज़्यादा, और इसलिए ज़्यादा कि इनमें संभावना ज़्यादा है, इसमें शक्ति ज़्यादा है। यदि इसका सही उपयोग किया जाए तो मनुष्य अपने जीवन को पूरी ऊंचाई पर ले जा सकता है। यहाँ बात जो मैंने कही वह यह है कि सामाजिक प्राणी है, मनुष्यों के समूह में रहना होता है और लोगों का विचार अलग-अलग होता है। आप जिस परिवार में हैं उसी परिवार में सबके भिन्न भिन्न विचार हैं और विचारों की भिन्नता जब होती है तो परस्पर में टकराने की संभावना हो जाती है और विवाद का भी कारण बन जाता है, क्योंकि सबका बोलने का ढंग अलग है, सबका सोचने का ढंग अलग है, करने का ढंग अलग है। कोई किसी काम को बहुत जल्दी संपन्न कर लेता है और कोई उसी काम को समय लगाता है। कोई जब बोलता है तो ऐसा लगता है कि बोलते ही रहे, जब कोई बोलता है तो ऐसा लगता है कि ये कब बंद कर दे। ये सदगुरु KABIR ने बात कही है कि मधुर वचन है औषधि, कटुक वचन है तीर, श्रवण द्वार होए संचरे सालय सकल शरीर। मधुर वचन औषधि के समान है।
जब कोई मीठा बोलता है, हितकारी बोलता है, तो जैसे दवाई दवाई के कर लेने से बीमारी चली जाती है। यदि सही दवाई मिले तो रोग समाप्त हो जाते हैं। ऐसे ही जब सही सलाह मिले, सही विचार मिले, तो लोगों का मन हल्का हो जाता है। कई बार संतों के पास लोग आते हैं, बहुत उदास होते हैं, खिन्न होते हैं, दुखी होते हैं, इसीलिए आते हैं कि कुछ ऐसी बातें कहें। कई लोग तो आते हैं कि महात्मा जी का आशीर्वाद मिले, और आशीर्वाद का मतलब यही है जो उनको जो मंत्र मिले, तो मंत्र का मतलब यही है, मंत्र कहते हैं सलाह को। संत जन ऐसी सलाह देते हैं, ऐसी बात कह देते हैं जिससे एक उदास आदमी प्रसन्न हो जाता है, एक दुखी आदमी सुखी हो जाता है। आता तो है समस्या लेकर के, लेकिन समाधान पाकर जाता है। मैं कह रहा था कि कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसी सलाह देते हैं जिससे आदमी की उदासी खत्म हो जाती है, समस्या का समाधान मिल जाता है, वो भी एक है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास जाओ तो दुख को बढ़ा देते हैं। आपस में, परिवार में किसी बात को लेकर के कोई तनातनी है, कुछ लड़ाई झगड़े हैं, तो किसी से कोई पूछने गया तो उसका काम क्या हो जाता है, वो क्या कर देता है, उसमें थोड़ा से और आग लगा देता है, थोड़ा सा और नमक मिर्च मला देता है, भड़का देता है। नहीं, ये तरीका गलत है। सावधान रहना है ऐसे लोगों से जो आपको गलत सलाह दे। <clears throat> सही सलाह दे, उनका साथ करो, उनसे पूछो। गलत सलाह पाओगे तो क्या होगा, घर में बिखराव होगा, स्वयं भी दुखी रहेंगे, पूरे परिवार में भी दुख पड़ेगा, दुख का माहौल बन जाएगा। लेकिन सही सलाह मिली और सही काम करने लग गए, आप भी सुखी रहेंगे, परिवार के लोग भी सुखी रहेंगे। ये बात मैं कहा करता हूँ कि अर्जुन सलाह लेते थे भगवान कृष्ण से और दुर्योधन सलाह लेते थे शकुनी से। और दोनों जब सलाह लेते थे तो दोनों का क्या अंतर आया सभी जानते हैं। अर्जुन किससे सलाह लेते थे? कृष्ण से। और दुर्योधन किससे सलाह लेते थे? शकुनी से। गलत लोगों का सलाह जब लेते हैं तो उसका परिणाम क्या होता है? दुखद होता है। सही लोगों की सलाह, सदगुरु KABIR की ये पंक्ति है, संगति की जय साधु की हरे और की व्याधि, ओछी संगत कुर की आठों पहर उपाधि। संगति से सुख उपजय कुसंगत से दुख होय, कहाँ ही KABIR तहाँ जाइए जहाँ अपनी संगति होय। संगत से सुख होता है, अर्थात अच्छी संगत से। चार अच्छे लोगों के साथ आपका बैठना उठना होता है तो आपका जीवन भी वैसा हो जाएगा। क्यों? वहाँ चर्चा ऐसी होगी, वहाँ पर काम ऐसा होगा, वहाँ पर स्वभाव वैसा होगा, तो वो प्रभाव धीरे धीरे आने लगेगा। आप गलत लोगों के साथ उठेंगे बैठेंगे तो उनका खाने पीने का ढंग गलत, बोलने का ढंग गलत, काम करने का ढंग गलत, स्वभाव ही गलत, तो उनके साथ रहते रहते आपका भी स्वभाव गलत हो जाएगा। ऐसा होता है। आपको पता चल, आपको लगता है कि नहीं मैं तो ठीक हूँ, वो लोग भले गलत हैं, लेकिन बहुत देर तक आप सुरक्षित नहीं रह सकते। यदि मान लो आप सुरक्षित हैं तो भी बदनामी हो जाएगी आपकी। ये कहानी महात्मा लोग कहा करते हैं कि एक लड़का था, तो जिन मित्रों के साथ वो रहा करता था वे मित्रों का स्वभाव अच्छा नहीं था, उनका जीने का ढंग गलत था, आदतें अच्छी नहीं थी। <clears throat> पिताजी बार बार उनको रोका करता था, देखो बेटा, जिनको तुमने मित्र बनाया है उन लोगों का साथ छोड़ दो, अच्छे लोगों की मित्रता, अच्छे लोगों से मित्रता करो, उनका साथ रहो, ये गलत लोग हैं। <clears throat> बातें सुनता था लेकिन अनसुनी कर देता था, पिता की बात को मानता नहीं था। पिता समझाते रहे, कभी कभी वो बोल देते थे ऐसा मत करो। एक दिन पिताजी ने फिर कहा कि बेटा उन लोगों का साथ छोड़ दो। तो लड़का नाराज हो गया और कहा, पिताजी आप मुझे बार बार रोकते और टोकते हैं, आप ये बताइए मैं तो सही हूँ ना, मैं तो कोई गलत नहीं हूँ। ठीक है मित्रों में से कुछ गलत लोग हैं तो उनके साथ रहता हूँ, बस थोड़ा सा जाया बैठा बातचीत किया मनोरंजन किया आ गया, और उसमें आप मुझे आप बार बार रोका करते उनके साथ ना करो ऐसा कहा करके।
पिता ने समझा कि इस बेटे अब बच्चे को कुछ तो सबक सिखाने की ज़रूरत है, क्योंकि जो मैं कहना चाहता हूँ इनकी समझ में ही बात नहीं आ रही है। एक दिन उन्होंने अपने बेटे से कहा कि काम करो, तुम बाजार से कोयला खरीद लाओ, कोयला ख़त्म हो गया है, कोयला खरीद लाओ। और थैला लिया, पैसा लिया, कोयला खरीदने चला गया। जब कोयला खरीद कोयले खरीद करके लाया तो पैसे का हिसाब देने के लिए पिताजी के पास जब गया तो पिताजी ने कहा, बेटा तुम्हारे जो बुशर्ट है, जो कपड़ा पहने उसमें काला दाग दाग लग गया है, काला काला। कहे पिताजी कोयला खरीदने गया था, हाथ में जो कालापन था कपड़े में भी चला गया होगा। पिताजी ने कहा तुम्हारे गाल में भी कारीख लग गई है। उन्होंने कहा कि हो सकता है मेरी उंगली चली गई होगी गाल में और गाल में भी कारीख लग गई। तब पिता ने कहा पिता ने कहा देखो बेटा, कोयले में आग नहीं थी इसलिए जलाया नहीं, लेकिन दाग लगा दिया, दाग लगा दिया। क्योंकि गलत लोगों के साथ आप रहोगे तो लोग क्या कहेंगे, ये भी गलत होगा। जैसे आप शराब की दुकान में बैठ करके दूध पिए, भले ही शराब की दुकान में बैठ करके भले ही आप दूध पिए, लोग क्या मानेंगे, ये भी शराब पीता होगा। स्थान का प्रभाव पड़ता है, संगति का प्रभाव पड़ता है, और आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब कब आप में गलतियां आ गई। और इसका उल्टा भी सच है, जब आप सही लोगों के साथ रहने लग जाते हैं तो धीरे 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 उनके जीवन की अच्छाइयाँ आप में आने लग जाती हैं और आपको पता नहीं चलता है कि आप कब बदल गए, कब अच्छे हो गए। यदि कोई आदमी लंबे समय के बाद आपको देखे तो आपको उनको आश्चर्य होगा, अरे ये यही आदमी पहले कैसे इनके खान पान, कैसे इनके बोलने का ढंग होता था, कैसे इनके काम करने का ढंग होता था, अब तो बड़े अच्छा इंसान बन गया, ये तो सब कुछ बढ़िया करता है, सब कुछ अच्छा करता है। ये जब <clears throat> कब होता है? संगति का प्रभाव। इसलिए अच्छे लोगों की संगति करो, गलत लोगों की संगति करोगे तो जीवन खराब हो जाएगा। तो मैंने कहा कि सामाजिक प्राणी है तो समाज में, अच्छा ये बात नहीं है कि आपको केवल बाहर के लोगों में, आपके ही परिवार और रिश्तेदारों में भी कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जो इस प्रकार के स्वभाव वाले हों। आप अपने बच्चों को उनसे संभाल करके रखिए, नहीं तो वो उनकी भी आदतों को खराब कर देंगे, आपकी आदतों को खराब कर देंगे। गलत सलाह न लो। बात यहाँ पर मैंने इसलिए उठाई थी कि सामाजिक प्राणी हैं, समाज में हम PREM पूर्वक रहें, समाज में संबंध कैसे होना चाहिए, मनुष्यों के बीच में संबंध कैसे होना चाहिए, परिवार में संबंध कैसे होना चाहिए? परिवार का संबंध होना चाहिए प्रेमपूर्ण होना चाहिए, मधुर होना चाहिए। देखिए, ये देख रहे हैं हम लोग जो दीवार दिख रही है, दीवारों को क्या करते हैं, दीवार बनाने के लिए ईंट पर ईंट रखते चले जाते हैं, लेकिन ईंटों को जोड़ने के लिए गारा होता है, सीमेंट और बालू का गारा होता है। ऐसे ही मनुष्यों को जोड़ने वाला गारा वह है प्रेम और विश्वास। ये ध्यान रखो, प्रेम और विश्वास का गारा होता है। और इसके अभाव में जैसे सीमेंट जब कमज़ोर होते हो जाता है तो ईंटें बिखरने लगती हैं, प्रेम जब कमज़ोर हो जाता है तो लोग बिखरने लगते हैं, संबंध बिखरने लगता है। इसलिए आवश्यकता है कि उस प्रेम को सींचते रहना। मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं ये बताना चाहता हूँ कि जैसे पौधा होता है ना, पौधा, पौधे को जब आप सींचते जाते हैं तो वह हरा भरा रहता है, और पौधे को जब सींचना बंद कर देते हैं तो पौधा कुम्हला जाता है, मुरझा जाता है। ऐसे ही प्रेम को जब आप सींचना बंद कर देते हैं तो प्रेम भी कुम्हला जाता है, मुरझा जाता है। तो क्या करना है, उसको सींचना है। कैसे पता चले कि प्रेम मुरझा गया है, प्रेम कुम्हला गया है, कम कमज़ोर पड़ गया है? मैंने कल कहा था, दोनों सत्रों में कहा था कि जीवन की पढ़ाई नहीं होती है, स्कूलों में जीवन की शिक्षा नहीं दी जाती है, और इसीलिए आदमी पढ़ लिख करके धन कमाना तो सीख जाता है, धन कमा लेता है, बड़ा मकान बना लेता है, गाड़ी खरीद के ले आता है, कपड़े भी कीमती पहनना शुरू कर देता है, भोजन भी कीमती करना शुरू कर देता है, लेकिन आप देखेंगे कि वह आदमी सुखी नहीं है, परिवार में अमन चैन नहीं है। परिवार छोटा हो बड़ा हो, मकान छोटा हो बड़ा हो, महत्व क्या है? आपस का प्रेम, आपस का विश्वास, एक दूसरे के प्रति सम्मान का भाव, आदर का भाव, ये होना बहुत जरूरी है। और यह नहीं है तो आप रोज दूध मलाई घी मक्खन खाओ, क्या होगा उससे? मन जल रहा होगा तो आपस में पति पत्नी में तनाव हो, पिता पुत्र में तनाव हो, सास बहू में लड़ाई झगड़ा होती रहे, तो फिर आप चाहे जितना अच्छा भोजन करो, चाहे जितना मकान अच्छे मकान पर रहो, मकान थोड़े सुख देता है।
गाड़ी थोड़े ही सुख देती है। आपके मन की दशा, मैं कल कहा था इस चीज़ को, मन की दशा, मन की दशा ही उलझी हुई है। और जब आप लोगों के साथ उलझनपूर्ण बातें होंगी, कोई आया घर में फिर वो लड़ाई वो झगड़ा, आपको लगेगा क्या बताऊं, इस परिवार में रहकर तो मैं बहुत परेशान हूं। तो आप भोजन भी करेंगे ना तो भोजन में भी आनंद नहीं आएगा। ध्यान दीजिए इस चीज़ को। इसलिए बहुत ज़रूरी है इस चीज़ को समझना। मैं ये बता रहा था कि कब पता चले कि परिवार परस्पर का प्रेम कमज़ोर हो गया है, कुमला रहा है। देखिए, जब आपस की हंसी चली जाती है, आपस की बातचीत कम हो जाती है, ये संकेत है, संकेत है क्या कि प्रेम मुरझा गया है। आपको समझ लेना चाहिए और काम करना चाहिए इस पर। <clears throat> जब पति और पत्नी आपस में हंस हंस के बातें करते हैं और देर तक बातें करते हैं, भाई भाई खूब देर तक बातें करते हैं हंस हंस करके, पिता पुत्र भी, सास बहू, देवरान जेठान, कोई भी आपस में बैठते हैं और देर तक बातें करते रहते हैं और थकते नहीं हैं, समझ लो वहाँ पर प्रेम की धारा बह रही है। और जब आपस की बातचीत कम हो गई, बंद हो गई, तब समझो वहाँ पर वो धारा सूख गई है। आपको फिर से प्रवाहित करना है। और मैंने कहा ना, सींचना के सींचने की जरूरत है। सींचोगे नहीं फिर सूख जाएगा। और सींचने का मतलब क्या होता है? सींचने का मतलब होता है आप कुछ ऐसा व्यवहार करें। देखिए, हर आदमी के अपनी अहमियत को वो समझना चाहता है। मैं एक पुस्तक में पढ़ रहा था, <clears throat> उसमें लिखा था कि हर आदमी के गले में एक अदृश्य बोर्ड लटक रहा है। हर आदमी के गले में एक बोर्ड है, अदृश्य बोर्ड। अब हम लोग उसको पढ़ नहीं पाते हैं। <clears throat> क्या लिखा है उसमें? उस बोर्ड में लिखा है, मुझे महत्वपूर्ण महसूस कराओ। मुझे महत्वपूर्ण मतलब मैं महत्वपूर्ण हूं, ये मुझे महसूस कराओ। मतलब मेरी अहमियत को स्वीकारो, मेरी उपस्थिति को स्वीकारो। आप उसके महत्व को समझेंगे या उनको बताएंगे, मैं आपके महत्व को समझता हूँ, आपकी उपस्थिति मेरे लिए मायने रखती है। अर्थात उन्हें यह महसूस कराओ कि मेरी उपस्थिति इनको पसंद है, और इसके लिए आप उनके पास में बैठ कर के बातचीत करें, उनको कुछ वस्तु दें, उनको वादा करें तो उसको निभाएं।
कि आपको सींचने का मतलब यह है कि आपके द्वारा कुछ ऐसा व्यवहार हो, आप कुछ उनके पास बैठें, समय दें, उनकी सेवा कुछ तो करें उनके साथ में, या फिर जो वादा करें उसको निभाएं उनके साथ में, जो भी वादा करें उसको निभाएं, या फिर आ, उनको उनके साथ में कहीं घूमने फिरने गए, कुछ भी किए, कुछ भी, या फिर उनके कामों की प्रशंसा करिए, अच्छे कामों की प्रशंसा करिए। ये जब करने लगते हैं तो क्या होता है, ये समझो कि उनके अंदर में आपके प्रति प्रेम बढ़ता है। लेकिन आप छोटी छोटी बातों को लेकर के डांट डपट करते हैं, छोटी छोटी बातों को लेकर टोका टोकी करते हैं। आप सोचिए, आप किस आदमी को, कौन, किसके पास रहना आपको अच्छा लगता है? जो आपको अच्छा महसूस कराए उसके साथ रहना हम सभी पसंद करते हैं। लेकिन जो हमें अपमानित करे, जो हमें छोटा दिखाए, जो हमें डांटे फटकारे, जो हमारे हर कामों पर मीन मेख निकाले कि ये गलत, वो गलत, ये गलत, जब हम अच्छा करें तब कभी प्रशंसा ना करें, और जब गलत हो तो हमारे ऊपर बरस पड़े, कैसा लगता है? ऐसे लोगों के साथ रहना हमारे लिए बहुत कठिन हो जाता है। ये आप ध्यान दीजिए। यदि हम भी ऐसा करेंगे, हम भी ऐसा करेंगे तो दूसरों को भी खराब लगने लग जाएगा, खराब लगने लग जाएगा। इसलिए दूसरों के व्यवहार को तो हम नहीं सुधार सकते, लेकिन हम अपने व्यवहार को सुधार सकते हैं। और जब अपने व्यवहार को सुधार लेते हैं, अपने तरीके को ठीक कर लेते हैं, तो कम से कम हमें अच्छा लगने लग जाता है। यदि आपका बोलने का ढंग बढ़िया हो गया, आपका सोचने का ढंग बढ़िया हो गया, आपका करने का ढंग बढ़िया हो गया, तो दूसरों को तो जो होगा सो होगा, उनको भी प्रभाव तो अच्छा पड़ेगा, लेकिन सबसे पहले आपके लिए अच्छा हो जाएगा। इसलिए सुधार का काम प्रायः हम लोग क्या करते हैं, दूसरों को सुधारने में मेहनत करते हैं। आप देख लो, सास बहू को देख लो, सास क्या चाहती है कि बहू सुधर जाए, बहू चाहती है कि सास सुधर जाए, पति पत्नी भी यही चाहते हैं, पति ठीक ठाक हो जाए तो सब बढ़िया हो जाता। पति क्या चाहते हैं, पत्नी ठीक हो जाए तो सब बढ़िया हो जाए। यही पिता पुत्र चाहते हैं, यही भाई भाई चाहते हैं। सुधारने के लिए आप दूसरों को प्रयास तो करते हैं, लेकिन आप सफल नहीं होते।
सफल नहीं है। कोई भी आदमी जब वो खुद नहीं चाहेगा ना तो दूसरा उसे सुधार ही नहीं सकता है। ये ध्यान दीजिए आप। खुद चाहे कि मैं सुधरना चाहता हूँ, मैं बदलना चाहता हूँ, तभी आप उसके लिए सहयोगी बन सकते हैं। चाहे वो बुद्ध हों, चाहे वो महावीर हों, चाहे वो KABIR हों, कोई भी संत, वो दूसरों को तब बदल पाए हैं जब सामने वाला भी बदलना चाहा है। राम और कृष्ण की यही बात, किसी के लिए नाम ले लो, किसी के नाम ले लो, क्योंकि उनके भी आलोचक थे, उनके भी विरोधी लोग थे, सभी के विरोधी लोग थे, कहाँ बदल पाए लोग। इसलिए आप दूसरों को बदलने के लिए मेहनत मत करिए, उतनी ही मेहनत में आप अपने को करने लग जाते हैं तो आप बदल जाते हैं, आप बदल जाते हैं। और आपका बदलना ही आपकी दुनिया का बदलना है। क्या कहा मैं? आपका बदलना, आपका सुधरना ही आपके दुनिया का बदल जाना है। मैं एक कहानी इसके लिए कहा करता हूँ कि एक छोटा लड़का था, अपने पिताजी के इंतज़ार में था कि शाम हो गई थी कि पिताजी ऑफिस से आएंगे और उनके साथ मैं खेलूँगा। ऐसा बच्चे स्वाभाविक रूप से आशा करते हैं कि पापा आएँ और उनके साथ कुछ हम खेलें। <clears throat> तो वो बच्चा इंतज़ार कर रहा था कि पापा आएंगे ऑफिस से तो मैं उनके साथ खेलूँगा। कुछ देर में जब आए उनके पिताजी तो बच्चा बस यही कहा, पापा पापा बहुत देर हो गई है, आपके साथ मुझे खेलना है। और वो जब आपस वापस घर आया था तो उनके हाथ में कई रजिस्टर थे, कई फाइल थे, पूरा बस्ता लेकर के आया था। उसने कहा, देखो बेटा, मेरा ऑफिस का काम बहुत पिछड़ा हुआ है, मुझे इसीलिए मैं सारे कागज़ पत्तर लाया हूँ कि ऑफिस के अधूरे काम को घर में पूरा करूँगा, मेरे पास समय नहीं कि तुम्हारे साथ खेलूँ, तुम जाओ अपने मित्रों के साथ खेलना खेलो। बच्चे ने कहा, नहीं नहीं, मुझे तो आपके ही साथ खेलना है, आज आपके साथ खेलना है। अब बच्चे की जिद, कहते ना बाल हट, उसने हट कर दी, मुझे आपके साथ खेलना है। अब सोचे कि इस बच्चे से कैसे पिंड छुड़ाएं। तो सामने एक टेबल था, उस पर एक पत्रिका रखी हुई थी। पत्रिका में एक पन्ना था, उसमें विश्व का नक्शा छपा हुआ था। उसने क्या किया, उस नक्शे को निकाल लिया, कागज़ को बाहर निकाला पत्रिका से और उसको कई टुकड़े में फाड़ दिया, अलग अलग कई टुकड़े कर दिए। और उस बच्चे से कहा, देखो ये जो विश्व का नक्शा इसमें छपा है, इसे फिर से जोड़ दो, विश्व का नक्शा फिर से बना दो, तब तो खेलूंगा तुम्हारे साथ। अब बच्चे के मन में था तो कि मुझे तो खेलना ही है। वो टुकड़ों को ले गया, कागज़ के टुकड़ों को, और जोड़ना शुरू किया। थोड़ी देर जोड़ा और थोड़ी देर मेहनत किया, दस पंद्रह मिनट में वो कागज़ के टुकड़ों को सेलो टेप लगाया और जोड़ करके ले आया।
ले आया तो उसने कहा पापा मैंने विश्व का नक्शा जोड़ दिया। उसने कहा अरे इतनी जल्दी कैसे जोड़ दिए, क्योंकि आखिर में कौन सा देश कहाँ पर है ये तो कैसे इनको पता चला, भारत कहाँ पर, ऑस्ट्रेलिया कहाँ पर है, यूरोप कहाँ है, अमेरिका कहाँ है, ये सबको जोड़ना शायद हम में से बहुत कम लोग कर पाएंगे ये काम। उसके जो ज्ञाता होंगे, भूगोल जो पढ़े हों वही कर सकता है, बाकी तो बहुत मुश्किल है। बच्चे ने कहा मैंने जोड़ लिया, मुझे खेलना है। उसने कहा अरे कैसे जोड़े इतना जल्दी, मैं तो इतना जल्दी तो मैं खुद नहीं जोड़ सकता हूँ। उसने कहा कि मैं जोड़ लिया, तो बताओ कैसे जोड़े। तो उसने कहा देखिए बहुत सरल था ये। कैसे सरल था? जो एक का, आप कागज़ दिए था ना, तो एक तरफ तो विश्व का नक्शा सा नक्शा था और कागज़ के दूसरे पेज पर एक आदमी का चित्र था। और मैंने क्या किया, मैंने तो केवल आदमी को ठीक किया, और मुझे तो पता ही है ना सिर कहाँ है, हाथ कहाँ है, पैर कहाँ है। मैंने तो केवल आदमी को ठीक किया और जब पलट के देखा तो विश्व का नक्शा ठीक हो गया था। वो आदमी कौन है जानते हैं? हम और आप। अर्थात जिस दिन हम अपने आप को ठीक कर लेते हैं, विश्व का नक्शा भी ठीक हो जाता है। हम ही गलत हैं और सब ठीक हो तो क्या मतलब निकलता है। इसलिए अपने को ठीक करना बहुत जरूरी है। और अपने को ठीक नहीं, हम दूसरों की तो बुराई दिखती ही हमें है, दूसरे की कटुता दिखती है, हमारी कहाँ दिखती है। हमारे में भी बहुत सारी गलतियां हैं, वो दूसरों को दिखती है नहीं। जिस दिन आप और हम अपने ही दोषों और बुराइयों को निकालना शुरू कर देंगे और ये मानना शुरू करेंगे कि गलती तो मेरे में भी है। KABIR की पंक्ति याद करो जो आप लोग पढ़े होंगे, संभवतः मैं भरोसा करता हूं कि आप लोग पढ़ाई काल में पढ़े होंगे एक पंक्ति को, बुरा जो ढूंढन मैं चला बुरा न मिलिया कोई, जो दिल ढूंढा आप ना मुझसा बुरा न कोई। दूसरे की KABIR क्या कहते हैं, सदगुरु KABIR क्या कहते हैं, मैं दूसरों के दोषों को खोजने चला और खोजते खोजते तो पता चला कोई बुरा नहीं है, जो दिल ढूंढा आप ना मुझसा बुरा न। कहा जाता है एक गुरु और शिष्य एक आश्रम में रहा करते थे। तो एक दिन गुरु जी को एक डंडा मिल गया, एक डंडा मिल गया, लेकिन वो डंडा कोई साधारण नहीं था, वो लाठी कोई साधारण लाठी नहीं थी।
चमत्कारी थी। कहानी है बातों को समझाने के लिए, कोई घटना नहीं। तो डंडा जब मिल गया तो उसका क्या क्या विशेषता थी उस डंडे की? उस डंडे को जिसकी ओर ऐसा घुमाया जाता था उसके सारे दोष देखने में आते थे, पता चल जाता था इसमें क्या क्या गलती है। तो गुरु ने कहा शिष्य से, बेटा ये तुम ही रखो, मेरे लायक नहीं है, मेरा क्या उपयोगिता है इसकी, लेकिन संभाल के रखना, बस ध्यान रखना, इसका सही उपयोग करना, गलत उपयोग मत करना। अब शिष्य तो जैसे वो डंडा मिला तो क्या करने लग गया, जो भी गुरु जी के दर्शनार्थ आते, जो लोग आते, चाहे वो संत आते चाहे भक्त आते, जब वो दर्शन करके जब लौटते थे तो उसकी ओर डंडा घुमा देता था। तो डंडा जब घुमा देता था तो उनके सारे दोष दिखाई देने लगते थे। और वो आदमी जब चला जाता तो गुरुजी के पास आकर कहते <clears throat> कहता था वो शिष्य कि गुरुजी जो अभी आपसे आपके दर्शन के लिए आपसे मिलने आए थे, उस आदमी में अमुक अमुक दोष है। फिर ये क्रम बना रहा, जो भी आता उनका वो उधर डंडा घुमा देता था और उनके दोषों को जाकर गुरुजी के पास बताया करता था। ये उनका रोज का काम था। एक दिन तो ऐसा कर दिया वो शिष्य जो उसको करना ही नहीं चाहिए। क्या कर दिया, वो डंडा गुरुजी की ओर घुमा दिया। समझ रहे हैं ना, वो डंडा गुरुजी की ओर घुमा दिया। आप तो गुरुजी भी एक साधक थे, वो पूर्णता पूरी तरह से तो नहीं हुई थी, लेकिन बहुत अच्छे संत थे वो। तो उसकी ओर भी जब घुमाया तो कुछ न कुछ उसमें कुछ बात बाकी था, अवशेष था, कुछ गलतियां थी। तब शिष्य ने कहा, गुरुजी आप में भी अमुक अमुक अभी कमी है। गुरु ने कहा, बेटा मुझे पता है कि मेरे में क्या क्या कमी है और मैं उन कमियों को निकालने के लिए रोज प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन जरा तू यह तो बता, कभी डंडा अपनी ओर घुमाया कि नहीं घुमाया है? कहा नहीं घुमाया। जरा घुमा कर तो देख। और जब अपनी ओर घुमाया तो क्या हुआ, जैसे पूरा भंगार ही भरा हुआ था, पूरा दोष ही था। इसलिए कभी आप अपने शब्दों को सोच, शब्दों को देखें, जो मैं बोलता हूँ वो कैसे निकलता है, ये थोड़ा ध्यान दो जरा इस चीज़ को। कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरे मुंह से भी कटु निकलता हो, मेरे मुंह से भी गलत निकलता हो। आप जो करते हैं उसको जरा देखो, हो सकता है आपके करने में भी कुछ गलतियां होती हो, सुधार करो, सुधार करो उस चीज़ को। सोचने में देखो, कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरे सोचने में ही गलत हो रहा हो, किसी बात को मैं समझ ही नहीं पा रहा हूँ, यदि समझ ही पा रहा हूँ तो गलत ढंग से समझ रहा हूँ। ये बहुत ज़रूरी है।
देखिए, एक ही जगह से हम कोई कुछ लोग होंगे जो गलत चीज़ ले लेंगे, कुछ लोग होंगे जो अच्छी चीज़ ले लेंगे। देखो, दो प्रकार की मक्खियाँ होती हैं। एक मक्खी होती है जो गंदगी में हमेशा भिनकती रहती है, और एक दूसरी होती है जिसे मधुमक्खी कहते हैं। वो भी तो मक्खी है, लेकिन वो कहाँ बैठती है? फूलों में बैठती है, पराग लेती है, वो पराग लेने वाली हो जाती है। लेकिन ऐसी मक्खी होती है जो मैले में बैठा करती है। हमारा काम क्या होना चाहिए? कहीं भी हो तो अच्छाई को ले, गलतियों को न लें। जैसे यहाँ जितने हम लोग बैठे हैं, यदि किसी फूलों के बाग में जाएं तो हम में से कुछ लोग क्या कहेंगे कि देखो तो सही, फूल तो बहुत थोड़े हैं, कांटे ही भरे हैं, कांटे कांटे, हजारों कांटे हैं। और उसकी नज़र कहाँ होगी? कांटों पर। और हम में से कुछ लोग क्या कहेंगे, देखो तो सही, इन कांटों के बीच में कितने सुंदर सुंदर फूल खिले हैं, भले ही कम है लेकिन इन कांटों के बीच में फूल खिला हुआ है। तो जो आदमी फूल को देखेगा उनकी आंखों में फूल बस जाएंगे, और जो आदमी कांटों को ही देखता रहेगा उनकी आंखों में कांटे बस जाएंगे। देखिए, संसार में दोनों प्रकार के लोग मिलेंगे, अच्छे भी लोग मिलेंगे, बुरे भी लोग मिलेंगे। अच्छी घटनाएं भी घटती हैं, गलत घटनाएं भी घटती हैं। और इतना ही नहीं, एक ही आदमी में गलतियां भी होती हैं। अच्छा, हम सब में हम सब में ऐसा थोड़ी है कि यहाँ जितने लोग बैठे सब में केवल गलत गलत है और केवल अच्छा अच्छा है। मैंने कहा ना, कल कहा था मिश्रण है, गलतियां भी हैं, अच्छाई भी हैं। तो हमें क्या करना है? हमें यही करना है कि हम लोगों से अच्छाई लें। अच्छा, लोगों में गलतियां तो गलतियां से भी सीख लें। देखो, गलतियां से भी तो आप सीख सकते हैं। गलतियों से सीखने का मतलब क्या हुआ? आप ऐसी गलती न करने का निर्णय ले सकते हैं, आप ऐसी गलती न करने का संकल्प ले सकते हैं, क्योंकि जब देख रहे को आदमी गलत कर रहा है तो उसका क्या परिणाम मिल रहा है ये देख रहे हैं, आप भी समझ जाइए कि नहीं, मुझे ऐसी गलती नहीं करनी है। और अच्छाइयों से तो अच्छा लेना ही है, लेकिन गलतियों से अपने आप को दूर रखना है। मैं एक कहानी कहूँ फिर विराम दूँ, काफ़ी समय भी हो चुका है। <clears throat> ये बहुत पुरानी कहानी है, आप लोग शायद ये कहानी सुने होंगे। ये विदेश कनाडा की एक कहानी है। हाँ, दो भाई, एक भाई जो था वो बहुत शराबी था, शराब पी करके आता था घर रात में, पत्नी और बच्चों की पिटाई करता था, हल्ला मचाता था, पूरे मोहल्ले में एक विषाक्त वातावरण बना देता था।
लेकिन जो दूसरा भाई था, सब काम अच्छा, उनके पारिवारिक स्थिति बहुत अच्छी थी, उनकी जो व्यवसायिक व्यवसाय भी बहुत अच्छा था और उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा भी थी, समाज में भी प्रतिष्ठा थी, व्यवसाय भी उनका प्रतिष्ठित था और परिवार में तो बढ़िया वातावरण था, एक दूसरे के साथ में सुंदर व्यवहार था। तो लोगों ने सोचा कि ये दोनों सगे भाई एक ही माता पिता के द्वारा पाले पोसे गए हैं, आखिर दोनों में इतना अंतर क्यों है? एक इतना घोर शराबी और इतना ये आकर के गलत काम करता है और दूसरा जो है बहुत अच्छा आदमी है। <clears throat> तो वो कहा चलो पता करते हैं। <clears throat> तो कुछ लोग उन लोगों से मिलने गए, शराबी के पास पहुंचे और उन लोगों ने कहा भैया आप ऐसा क्यों करते हैं, रोज शराब पी करके आते हो, पत्नी और बच्चों को पीटते हो, हल्ला मचाते हो, पूरे माहौल को खराब कर देते हो, आखिर इतना गलत करना आपने सीखा कहाँ से? तो उस आदमी ने क्या जवाब दिया, आप लोग तो जानते हैं मैंने अपने पिता से सीखा। जब हम लोग छोटे छोटे थे तो पिताजी शराब पी करके आते थे, माँ को पीटते थे, हम लोगों को मारते पीटते थे, हल्ला मचाते थे। आखिर मैं वही से तो सीखा, उन्हीं का तो बेटा हूँ, उन्हीं की फोटोकॉपी हूँ। उसने कहा अच्छा ये बात तो सही है, इनके पिताजी भी तो यही किया करते थे। फिर चलो इनके भाई के पास गए। तो दूसरे भाई के पास जब गए तो उनसे कहा भैया आपका हर काम अच्छा होता है, देखो परिवार में कितना बढ़िया वातावरण है आपस में, और आपका जो व्यवसाय है वो भी कितना बढ़िया चलता है, और समाज में भी आपकी एक सुंदर प्रतिष्ठा है, समाज के साथ सबके साथ में सुंदर व्यवहार है, आखिर आप सब ये इतना अच्छा काम करना कहाँ से सीखा? तो उसने क्या कहा, पिताजी से। समझ रहे? उसने क्या कहा, पिताजी से। उसने कहा पिताजी से? हाँ, कि जब हम लोग छोटे छोटे थे तो पिताजी शराब पी करके आते थे, हम लोगों को, माँ को मारते पीटते हल्ला मचाते थे। वह सब देख करके मैं उसी समय उसी समय निर्णय ले लिया था, ऐसी गलती मैं जीवन में कभी नहीं करूँगा, कभी नहीं करूँगा। दोनों भाई, दो भाई एक ही जगह से आदर्श ले रहे थे, समझ ले रहे थे, एक ने गलत लिया, दूसरे ने सही लिया। मैं इसलिए उदाहरण दे रहा था कि हर आदमी में अच्छाइयाँ हो सकती हैं, बुराइयाँ हो जाती हैं। तो हमारा हर घटना को देखो, हर परिस्थिति में देखो, कुछ न कुछ अच्छाइयाँ रहती है।
आवश्यकता है वहाँ से अच्छाई लें और वहाँ की बुराइयों को छोड़ें। और इस प्रकार अच्छाई लेते लेते हमारे जीवन में भी अच्छाइयाँ पनपने लगती हैं, बढ़ने लग जाती हैं। गलतियों को देखते देखते हमारे भीतर भी गलतियों के संस्कार बन जाते हैं, हमारा जीवन भी गलत होता चला जाता है। तो महत्वपूर्ण तो आप है ना, आपको अपने जीवन को अच्छा बनाना है, आपको बढ़िया से जीना है। अब दूसरे के गलत व्यवहार को देख करके आप भी गलत करने लग जाएं, ये सही तरीका नहीं है जीने का। आपका अपना वजूद होना चाहिए, आपका अपना रूल नियम होना चाहिए कि मैं ये करूँगा, मुझे यह खाना है या नहीं खाना है। देखिए, इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान रखें, क्योंकि लोग मिलेंगे जो आपको गलत खिलाने के चक्कर में रहेंगे, ये भी खाए ये भी गलत किए, लेकिन आपने नियम बनाया है मुझे इन गलत चीज़ों को हाथ से छूना नहीं है, उस पर काम ही नहीं, उस पर मुझे लेना ही नहीं है। ये आपने ध्यान रखना शुरू कर दिया, मुझे ऐसा काम करना ही नहीं है। जब आप ये ध्यान रखना शुरू, आपका नियम है, आपका नियम है तो कोई आपको बिगाड़ नहीं सकता। नहीं तो फिर क्या होगा, जो जैसा कहें वैसे करने लग जाएंगे, तो ये ठीक नहीं है। किसी ने गाली दी तो आप भी गाली देने लग जाएंगे, लेकिन आपने क्या कहा सोचा है, किसी ने गाली दी है तो मेरा काम नहीं है गाली देना, क्योंकि मैं अपने निर्णय लिया है, मैं अपने मुंह से गाली नहीं निकालने वाला हूँ, परिस्थिति चाहे जितनी विपरीत हो जाए। यही देखिए, ये चीज़ है ना, आपको कुछ भिन्न बनाता है, ये कुछ अलग ही बनाता है फिर। लेकिन क्या होता है, कम लोग ये सब काम कर पाते हैं, न धैर्य की शक्ति बढ़ा पाते हैं, न सहनशीलता बढ़ा पाते हैं, न सद्गुणों का विकास करना कर पाते हैं। इसलिए एक भीड़ का हिस्सा बने रहते हैं, उसी में दुखी और परेशान होकर के जीवन बिताते रहते हैं। नहीं, आपका जीवन आपके हाथ में है, आप इसे कैसे जीना, चाहे जितना माहौल बिगड़ जाए। ध्यान दीजिए, आप लोग देखेंगे कचड़ों में भी फूल खिला रहता है। कई बार देखेंगे जहां आप कचरा फेंकते हैं गड्ढे में, गड्ढे में भी कई बार फूल खिले होते हैं, और वहीं से ट्रैफिक का आना जाना, धूल गर्दा, वहां भी फूल खिला हुआ है। ऐसा भी होता है। ऐसे ही तमाम समस्याओं से घिरे होने के बावजूद आपका जीवन कुछ ऐसा हो कि कुछ भिन्न लगे आप। मैंने कहा था कांटों के बीच में भी फूल खिला रहना। हो सकता है कि कुछ बहुत सारी ऐसी गलतियां लोगों द्वारा हो रही हो, इसके बावजूद आप अपने को न खोएं, ये विशेषता होनी चाहिए। आप अपने को बर्बाद न करें, आपका जीवन अलग है। और जब ऐसा करने लगेंगे तो वही लोग समय से आपकी प्रशंसा भी करने लगेंगे, ये आदमी है भाई, ये कुछ भिन्न है सबसे।
सब लोग करते हैं, लेकिन ये आदमी कभी गलत नहीं करता, गलत नहीं बोलता, तो प्रमाणित आप माने जाएंगे समाज में। इसलिए ऐसे परिवार और समाज में रह कर के भी हम सुखी जीवन जी सकते हैं, बशर्ते आप और हम इस पर काम करें, मेहनत करें, अपने जीवन को बदलते हैं तो हमारा जीवन भी बढ़िया हो जाता है और परिवार का भी माहौल अच्छा हो जाता है, समाज का भी माहौल अच्छा हो जाता है। कल भी आप लोग ने दो सत्रों में सत्संग सुना और आज काफ़ी देर से संतों से विचार सुन रहे हैं और मैंने भी कुछ निवेदन किया, कुछ जीवन उपयोगी बातें मैंने कही। ये देखिए, मैं कल भी कहा था कि कथा सत्संग की बात, कथा और भागवत की बात अलग है। हम लोग कोई पूजा पाठ तो कर लेते हैं, लेकिन जीवन को बदलने के लिए मेहनत नहीं करते। और बड़ा सरल है वो, किसी मंदिर में गए, फूल चढ़ा दीजिए, अगरबत्ती जला दीजिए, धूप बत्ती और कुछ आरती वारती कर दिए और आ गए। लेकिन ये ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है, यह सब करके क्या मेरा क्रोध घटा, द्वेष कम हुआ, मेरी गलतियां कम हुई? नहीं तो ऐसा नहीं कि वो करते चले जा रहे हैं, अभी भी तम्बाकू और बीड़ी खाते पीते चले जा रहे हैं, अभी भी मुंह से कटु शब्द निकल रहा है, अभी भी घर में लड़ाई झगड़ा ज़्यादा कर रहे हैं, तो फिर पूजा पाठ का क्या मतलब है? तीर्थों मूर्तों में घूम करके दर्शन परसन करने से क्या फ़ायदा हो गया? फ़ायदा तो वही है जब आप बैठ करके अपने जीवन को बदलने का संकल्प लेते हैं, निर्णय लेते हैं, सही ढंग से जीवन जीने के लिए आप कहते कि नहीं, मुझे कटु शब्द नहीं बोलना है, मुझे गलत नहीं करना है, मुझे चोरी हिंसा व्यभिचार से रहित रहना है, मुझे अंडा मांस मछली शराब कबाब से दूर। ये देखो, छोटी छोटी बातों को ध्यान देने लग गए, बस बदलता चला गया। मुझे गाली ये सब चुगली निंदा में मुझे पड़े नहीं, नहीं रहना है। नहीं तो आप यही चार माताएं जब आपस में बैठ जाती हैं तो कौन सी चर्चा करती हैं? जब भी खाली बैठ जाएंगी तो बस यही चर्चा, कोई ऐसी चर्चा नहीं करेंगे जिसके उनका कल्याण हो, वही करेंगे जिससे अकल्याण हो। बस उनकी बहू, उनकी बेटी, उनकी सास, उनकी ननद, उनके भावज, यही की चुगली निंदा में आपस में समय बिताते रहते हैं। मतलब कचड़ा अंदर भरा है तो कचड़ा बाहर निकालते रहते हैं, उनके अंदर भी कचड़ा, सब कचड़े को इकट्ठा करेंगे और जहाँ कचड़ा इकट्ठा होगा वहाँ पर दुर्गंधी आएगी, सुगंधी आने वाली नहीं है। ऐसी चर्चा करके आप कभी भी प्रसन्न नहीं हो सकते और आपका जीवन कभी भी अच्छा नहीं हो सकता है। जीवन को बदलना है तो अच्छी बातों को सुनो, अच्छी बातें बोलो, अच्छे काम करो और अच्छे काम करने वालों के साथ रहो। सामने वाले की गलती को लेकर के स्वयं भी गलत होने का काम न करो। वो उनका जीवन है, मेरा जीवन बिल्कुल अलग है, मुझे सही जीवन जीना है। ये जिस दिन आप निर्णय लेते हैं जीवन बदलने लगता है।
आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद जो इस प्रकार हम सबके विचार सुने, और हम शुभकामना करते हैं कि आप लोगों का जीवन इसी प्रकार स्वस्थ रहे और आपस के संबंध मधुर हो, प्रेमपूर्ण हो और आप समृद्ध जीवन जिएं और शांतमय जीवन जिए। थोड़ा सा मन को भी शांत रखने का काम करना चाहिए। मन शांत हो, मन में शांति का अनुभव हो, ये करेंगे तभी होगा। हर समय मन में द्वंद्व मचा रहे, हर समय मन में बिल्कुल ऐसे आ, कुछ भी सोचते चले गए हैं, नहीं। कभी कभी मन के पहिए को भी शांत करो, कभी अकेले में बैठें और शांत मन वाला हो जाओ, द्वंद्व नहीं। तो द्वंद्व से अलग होना, कुछ ध्यान चिंतन स्वाध्याय में भी समय लगाया करो। अच्छी चीज़ों को करोगे तो जीवन अच्छा होता चला जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबको। मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। साहब।
बोलिए सदगुरु देव की जय। अभी हम सब पूज्यवर साहेब जी के कल्याणकारी विचारों से लाभान्वित हो रहे थे। सत्संग समापन की ओर है और समापन पूर्व।